हेलो दोस्तों तो आपका स्वागत है मेरे channel tasty bites by Archana में। और एक बार फिर से मैं आ गई हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तो जो टेस्ट के साथ बहुत ही हेल्दी है, जितनी टेस्टी उतनी ही हेल्दी भी है। तो ये है ब्रेड ग्लूटेन फ्री, बिना आटे, बिना मैदे की, बिना सूजी की। तो इसको हम आज बनाएँगे दलिए से, जो गेहूँ का Daliya होता है, उससे बनाने वाली हूँ मैं। मैंने लिया एक कटोरी Daliya तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी को। अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपके कमेंट मुझे मिलते हैं तो मुझे बहुत ही मोटिवेशन मिलता है। मैंने एक कटोरी भर के Daliya लिया है, नॉर्मल जो हम Daliya बनाने के लिए यूज़ करते हैं, गेहूँ का Daliya छिक्कल वाला, मार्केट का नहीं है ये, छिक्कल वाला है। तो इसमें बहुत सारा फाइबर है। इसमें मैंने एक भर के कटोरी फ्रेश दही डाला है, जो कि बहुत पुराना नहीं है, घर पर ही जमाया था। और एक कटोरी दूध डाला है और इसमें डालेंगे हम दो चम्मच चीनी, इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसको अब हम रेस्ट करने के लिए रख देंगे करीब एक से डेढ़ घंटे। अब हम देखते हैं, देखिए ये कितना सूखा सूखा सा बिल्कुल ड्राई सा लगने लगा है। तो अब इसमें हम आगे का प्रोसेस शुरू करेंगे। इसके लिए देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, इसके दाने जो हैं सब क्रश हो रहे हैं, बड़ी ही ईजिली ये हो रहा है। तो इसलिए अब मैंने लिया है एक मिक्सी का जार, उसमें मैं जितनी क्वांटिटी आ सकती है जार में उसके अकॉर्डिंग डालूँगी और इसको एक बढ़िया सा फाइन पेस्ट बनने तक पीस लूँगी। देखिए ये हमारा ऐसा बढ़िया सा पेस्ट बनकर रेडी हो गया है, जिसमें दाने नहीं हैं। बस आपको इतना ही इसको ग्राइंड करना है कि इसके जो दाने हैं ख़त्म हो जाएं और ये बिल्कुल एक अच्छे से डो की फॉर्म में आ जाए। तो इस तरह से ये हो गया है। अब आगे का प्रोसेस है, इसमें कुछ चीज़ें मिलाई जाएंगी जो कि इसको अच्छा बनाएंगी। इसके लिए मैंने डाला है थोड़ा सा इसमें चीनी, दो चम्मच के करीब इसमें चीनी डाली है। दो चम्मच ही इसमें Milk powder डालेंगे। Milk powder से मावे जैसा टेस्ट आता है और बहुत अच्छी लगती है ब्रेड। मार्केट में जो बनती है वो ऐसी ही बनती है। और इसमें डालेंगे half teaspoon salt, regular नमक डालना है। इस तरह से ये सब कुछ चीज़ें पड़ गई हैं। अब इसके बाद इसमें जाएंगे Baking powder और Baking soda. तो Baking powder इसमें हाफ टी स्पून जाएगा और Baking soda जो खाने वाला meetha soda होता है वो वन फोर्थ टी स्पून डालेंगे। वो ज़्यादा नहीं करेंगे ये दोनों चीज़ें, नहीं तो इसका जो स्वाद होता है ब्रेड का थोड़ा सा गंदा सा आने लगेगा, बहुत ही खारा सा हो जाएगा। तो इसलिए इसके मेजरमेंट का बहुत ध्यान रखिएगा। और डालेंगे इसमें एक बड़ा चम्मच ऑलिव Oil. आप कोई भी Oil डाल सकते हैं, सैचुरेटेड Oil कोई भी हो, जो न्यूट्रल हो, उसमें कोई स्मेल ना हो और कोई टेस्ट ना हो, ऐसा कोई भी Oil आप डाल सकते हैं। आप इसको दोबारा से एक बार ग्राइंड करेंगे, जिससे ये सारी चीज़ें अच्छे से एक में मिल जाएंगी। तो देखिए ये बिल्कुल रेडी है हमारा बैटर। एक रिबन कंसिस्टेंसी पर इसको मैंने पीस पीस कर रेडी कर लिया है। देखिए ये गिर रहा है किस तरह से, इस तरह से। अब हम एक पैन को ग्रीस कर लेंगे। अगर आपके पास ब्रेड वाला मोल्ड हो तो आप उसमें करिएगा, मेरे पास अभी वो अवेलेबल नहीं था, तो मैंने दिखाने के लिए, केवल आपको बताने के लिए एक केक टिन था, उसी में इसको बना रही हूँ। अब इस बैटर में हम डालेंगे Eno, क्योंकि हमने इसमें यीस्ट नहीं डाला है, बिना यीस्ट के बना रहे हैं, तो इसको फर्मेंट करने के लिए कुछ तो चाहिए। तो मैंने यहाँ पर एक पैकेट Eno का, जो फ्रूट Salt वाला ग्रीन पैकेट आता वो डाला है और इसमें एक चम्मच पानी डालकर बिल्कुल अच्छे से उसको एक्टिवेट किया है। और जो केक टिन ग्रीस किया था मैंने, उसमें इस बैटर को पोर कर देंगे। और मैंने पहले ही तंदूर गैस पर चढ़ा दिया था गर्म होने के लिए, तो ऊपर की जाली हटा दी है। इस काम को आप कढ़ाई में भी कर सकते हैं और कुकर में भी कर सकते हैं, और अगर आप माइक्रोवेव में करना चाहते हैं तो उसमें भी कर सकते हैं, बट मैं आज ये तंदूर में बना रही हूँ। आगे कभी आपको कढ़ाई और कुकर में भी बताऊंगी। तो इस तरह से इसको 15 से 20 मिनट के लिए हम बेक करेंगे। और देखिए ये लगभग हमारा केक जो ब्रेड है वो रेडी हो गई है। मैंने चाकू इसमें डाला है तो बिल्कुल क्लीन नाइफ निकल कर बाहर आया है। इस तरह से मैं अभी आपको पास से भी दिखाती हूँ। देखिए मैंने 2-3 जगह इसको प्रिक करके देखा है, सभी जगह से ये इक्वली पका हुआ है। देखिए इस तरह से ये ब्रेड बिल्कुल बनकर रेडी है। अब इसको डिमोल्ड करने के लिए हमें थोड़ी देर इसको ठंडा करना पड़ेगा। अगर हम गरम-गरम में इसको निकालेंगे तो फिर ये साइड से सही से निकलेगी नहीं और टूट जाएगी ब्रेड हमारी। तो अब ये ठंडा हो गया है, मैं चाकू की सहायता से थोड़ा सा इसके साइड्स अनलॉक कर दूंगी इस तरह से कुछ। फिर इसके बाद अभी ये पूरी तरह से ठंडा नहीं हुआ है, तो इसको डिमोल्ड करने के बाद फिर से हम इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे। तो मैंने एक कपड़ा लिया है, उससे इसको पकड़कर मैं प्लेट पर रख दूंगी, जिससे कि ये केक हमारा बाहर आ जाएगा।
और फिर ये अच्छे से ठंडा हो पाएगा। और इसके बाद क्योंकि हमारी जो ऊपर की लेयर है ये काफ़ी ड्राई रहती है तो इसमें हम किसी भी Oil का, बटर का, किसी की भी एक लेयर कोटिंग करनी होती है। ब्रश कर देंगे तो फिर ये बहुत ही सॉफ्ट बनकर रेडी हो जाएगा। और ये एक लेयर ब्रश करने के बाद Oil से इसको ढक कर रख देंगे किसी कपड़े से, जब तक कि ये ठंडा नहीं हो जाता है। अब ये ठंडा हो गया है तो देखिए बिल्कुल सॉफ्ट सा दिखने लगा है और कितने अच्छे से इसकी स्लाइसेस कट हो रही हैं। तो इसको कट करने के लिए जो आरी जैसा चाकू होता है उसका ही यूज़ करें। और देखिए हमारी ब्रेड की सारी स्लाइसेस कट कर रेडी हो गई हैं। कितनी बढ़िया जाली आई है, आप देख सकते हैं। ये देखिए सामने से, और इस तरह से ब्रेड ज़रूर बनाइए।